हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Reet Designs में। तो आज मैं आपको Palazzo Pant का एक बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन दिखाऊंगी जिसे हम Cutwork के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो डिज़ाइन रेडी करने के लिए मैंने ये बुकरम का एक छोटा सा पीस लिया है जो लगभग ढाई इंच चौड़ा है, ये देखिए, और साढ़े सात इंच लंबा है। और अब हम इसे ऐसे डबल फोल्ड कर देंगे और अब हम इस पर मार्किंग करेंगे अपने Cutwork की। तो सबसे पहले हम ऊपर की तरफ ऐसे आधा इंच मार्क कर देंगे बुकरम को, बिल्कुल सीधा सीधा। और अब इस तरफ से भी इसको ऐसे आधा इंच यहाँ पे सीधा सीधा मार्क कर देंगे। और अब हमें इस पे Cutwork ड्रॉ करना है। तो पहले हम जो पहली मार्किंग है वो इस तरीके से करेंगे डायगोनल में, यहाँ इस साइड से एक इंच और यहाँ इसको ऐसे इस तरीके से हमें मिला देना है। तो ऐसे मैंने इसको यहाँ से डायगोनल में मार्क कर लिया है। और अब हमें नीचे की तरफ राउंड Cutwork ड्रॉ करना है। तो उसके लिए मैंने ये छोटा सा बुकरम का पीस लिया है जो लगभग दो इंच चौड़ा है और एक इंच लंबा है। और अब हम इस पीस को इस तरीके से डबल फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे अपने Cutwork के लिए पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे। तो ऐसे मैंने यहाँ से राउंड मार्क कर लिया है और अब हम अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट भी कर लेंगे। तो हमारा ये Cutwork कुछ ऐसे आ जाएगा। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ आपने इसको मार्क कैसे करना है। तो Cutwork वाले पैटर्न को यहाँ पे ऐसे रखेंगे और इस तरीके से मार्किंग कर देंगे। तो ऐसे हमारे Cutwork की मार्किंग हो चुकी है और अब हम अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट भी कर लेंगे। तो इसे हमने अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लिया है और अब मैं आपको इसको खोल के दिखाती हूँ। और हमारा ये डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आ जाएगा पैंट के ऊपर। तो चलिए अब हम इसको एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। तो ये मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है अपनी पैंट में से ही और अब हम इसको पैटर्न को इसके ऊपर ऐसे सेट करके रखेंगे और पेपर पेस्टिंग के साथ इसको फैब्रिक के साथ पेस्ट कर देंगे। तो ये जो पेपर पेस्टिंग है प्रेस के साथ अच्छे से फैब्रिक के साथ चिपक जाती है। तो इसे हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट भी कर लिया है और साइड से आधे आधे इंच का मार्जिन लेके बाकी सारे फैब्रिक को ट्रिम कर दिया है। और अब हम ये जो साइड वाला मार्जिन है ना, इसको इस तरीके से तीनों साइड से फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगा देंगे।
तो इसे हमने ऐसे तीनों साइड से फोल्ड करके सिलाई लगा दी है, ये देखिए। और अब हम इसको अपनी पैंट पे रख के स्टिच करेंगे। तो ये जो डिज़ाइन है सिर्फ फ्रंट पे आना है, बिल्कुल सामने। तो हमें इसको पहले फ्रंट पे डिज़ाइन करना होगा, उसके बाद हम इसके साथ बैक साइड स्टिच करेंगे। तो ये मेरे पैंट की फ्रंट वाली साइड है और इसकी सीधी साइड ही आपने लेनी है। तो इस तरीके से पैंट के बिल्कुल सेंटर में हम अपने पैटर्न को इस तरीके से रखेंगे उल्टा करके, और बिल्कुल सेंटर में एक रफ स्टिच, उसके बाद बिल्कुल अपने बुकरम के किनारे किनारे पे सिलाई। तो ऐसे बुकरम के किनारे किनारे पे हमने सिलाई लगा दी है और अब हम बीच वाले फैब्रिक को यहाँ से कट कर देंगे। तो सबसे पहले हम सेंटर वाली रफ स्टिच को ही कट करेंगे और उसके बाद ये एक्स्ट्रा फैब्रिक को साइड से इस तरीके से बिल्कुल ज़रा ज़रा सा मार्जिन लेके सिलाई के साथ। तो ये देखिए बीच वाले फैब्रिक को हमने ट्रिम कर दिया है और अब हम इसमें छोटे छोटे कट्स लगाएंगे। तो ये जो कट है हम कोने कोने पे लगाएंगे। ये ध्यान में रखें आपकी सिलाई ना कटे, लेकिन ये जो कट है सिलाई तक लगना चाहिए ताकि पलटने के बाद इसमें अच्छी फिनिशिंग आए। तो ऐसे हमने इसमें कट भी लगा लिए हैं और अब हम इसको पलट लेते हैं। तो एक एक करके हम cutwork को इस तरीके से पलट लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको पलट भी लिया है और अच्छे से प्रेस भी कर लिया है। तो प्रेस करने के बाद कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है हमारे cutwork में, आगे से भी और पीछे से भी। और अब हम अपनी पैंट को बैक वाली साइड के साथ स्टिच कर देंगे। तो बैक वाली साइड को ऐसे नीचे सीधा करके रखेंगे और फ्रंट वाली साइड को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके, और यहाँ साइड से सिलाई लगा देंगे। तो ये हमने अपनी पैंट को बैक साइड के साथ स्टिच कर दिया है और अब हम इसको खोल लेते हैं और नीचे जितना भी हमारे पास फोल्डिंग का मार्जिन है ना उसको फोल्ड कर लेते हैं। तो मेरे पास ये लगभग डेढ़ इंच का फोल्डिंग का मार्जिन है, ये देखिए। और अब हम सबसे पहले इसको आधा इंच ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से और यहाँ पे एक सिलाई लगा देंगे।
तो आधा इंच इसको फोल्ड करके हमने सिलाई लगा दी है। और अब हम इसको अपने कट तक ऐसे फोल्ड करेंगे, बिल्कुल सीधा सीधा, और यहाँ ऊपर की तरफ किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे हमने अपनी पैंट को नीचे से फोल्ड भी कर लिया है और अब हम इसे सीधा करते हैं। तो ऐसे हमने इसको नीचे से फोल्ड भी कर दिया है और देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है, आगे से भी और पीछे से भी। और अब हम इसके बीच में एक एक पर्ल को स्टिच कर देंगे। तो मैं ये वाइट कलर के पर्ल इस पर लगा रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी लगा सकते हो। बिल्कुल cutwork के सेंटर में हमें इनको स्टिच करना है। सुई धागे की मदद से आप इनको स्टिच कर लीजिए। तो ऐसे हमारा एक पर्ल स्टिच हो चुका है और अब हम दूसरा भी इसी तरीके से स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए तीनों पर्ल हमने ऐसे स्टिच कर लिए हैं और देखिए कितना ब्यूटीफुल पैंट का डिज़ाइन ऐसे हमारा ये तैयार हो गया है। और अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। तो जितनी भी आप मोहरी इसकी रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सिलाई लगा दीजिए। तो रेडी होने के बाद हमारी ये पैंट कुछ इस तरीके से आ जाएगी। तो देखिए कितना ब्यूटीफुल डिज़ाइन ऐसे हमारा ये तैयार हुआ है। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो में मिलते हैं। Till then bye bye.